IPL 2023 की बड़ी अपडेट जाने कब होगा शुरू किन मैदानों में होगी जंग IPL 2023 को लेकर क्रिकेट प्रेमियों के बीच काफे उक्चुकता बड़ी हुई है आपको बता दे कि हाल ही में 23 दिसंबर के दिन कोची में IPL 2023 का आक्षन हुआ इस आक्षन में कई खिलारियों पर करोडों रुपे की धनवर्शा हुई लेकिन अब IPL 2023 से जुड़ी बड़ी खबर सामने आ रही है आपको बता दे कि IPL 2023 का शेडियूल सामने आ रहा है हाला कि अभी तक आधिकारिक तोर पर पुष्टी नहीं हुई है कि जो शेडियूल सामने आया है उसी के मताबिक IPL आयूजित होगा या नहीं BCCI फरवरी महीने में IPL 2023 से जुड़ी पूरी जानकारी आधिकारिक रूप से अपने ट्विटर हैंडल पर जारी करेगा आपको बता दें कि ऐसा माना जा रहा है कि IPL की शुरुवात 31 मार्च या फिर 1 अपरेल से हो सकती है जिसका फाइनल मुकाबला 28 मई को खेला जाएगा इस बार भी पिछले साल के तरह ही 10 टीमें इस IPL में हिस्सा लेंगी और 74 मैच खेलेंगी आपको बता दें कि IPL 2023 के लेकुल 10 मैदानों को शॉटलिस्ट किया गया है इसमें से दिल्ली के अरुन जेटली स्टेडियम, कॉलकता के इडन गाडन्स, लखनाओ का इकाना स्टेडियम, मोहाली का आईस बिंदरा स्टेडियम, चिन्ने का चिदंबरम स्टेडियम, बैंगलोरू का चिन्नस्वामी स्टेडियम, एहमदाबाद का नरेंदर मोधी स्ट स्टेडियम, हैदरबाद का राजिव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम, जैपूर का सवाई मान सिंग स्टेडियम और मुंबई का वानखेडे स्टेडियम शामिल है। यह IPL सीजन भारतीय स्टार खिलाडी महेंदर सिंग धोनी का भी आखरी IPL सीजन हो सकता है। तो ऐसे में IPL में चिन्ने की टीम धोनी को अच्छी विदाई देना चाहेगी। इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए वन इंडिया के प्रस्साइब